नमस्कार दोस्तो देल लेर्नर पॉंट में आप सबी का श्वागित है दोस्तो अपन कर रहे थे और पेषि फॉस्ट ग्रेड मनो विज्ञान के ओल्ड पेपर हल आज दोस्तो इसी कडि में अपन हल करेंगे रसाइन विज्ञान कमेश्ट्री में जो मनो विज्ञान आई थी उसके 30 परसन हल, यहां पर लाइव चेट का उप्सन रहेगा दोस्तों, आप उतर देने की कोशिज करना देखते हैं, आप कितने से कर पाते हैं, तो पहला परसन आपके सामने स्क्रीन पर, यह है परकिरिया जिसमें किरियाओं की सरंचना यू निश्पादन विद्यार्थी के वेभार में परिवर्तन के लिए किया जाता है कहलाती है, अनुदेशन, शिक्षन, परशिक्षन या परति पादन, तो देखे दोस्तों, इसका रायटांसर हो जाएगा, यह परकिरिया जिसमें किरियाओं की निरंतर सरंचना यू निश्पादन विद्यार्थी के वेभार म परिवर्तन के लिए किया जाता है, तो यह दोस्तों, शिक्षन हो जाएगा, इसका रायटांसर, क्या हो जाएगा, शिक्षन, नेक्स्ट है दोस्तों, निमन में से कौन सा कारक थोरण डाई के अधिगम से शुमेलित नहीं है, तत परता का नियम, अभियास का नियम, गुण वत्ता का नियम यहाँ नहीं होगा, नेक्स्ट परसेन है दोस्तों, आपके सामने स्क्रीन पर, कौन सा एक भाग कम्प्यूटर की परकिरिया का अंग नहीं है, केंद्री है, परकिरिया एकाई, अर्थमेटिक एयों, लोजिकल, अदा, नियंत्रन एकाई, तो जल्दी से इस नेक्स्ट परसेन है दोस्तों, जब एक शिख्षक विद्यार्थियों को उनकी अधिगम आउशक्ता, आउशक्ताओं के अधार पर पढ़ाता है, तथा उनकी अधिगम शमश्यों का श्रमाधान करते हुए अधिगम सुरोतों की ओर ले जाता है, तो शिक्षन का स्तार जाता है तता उनकी अधिगम शमश्यों का शमादान करते वे अधिगम श्रोतों की और ले जाता है तो शिक्षन का स्तर कौन सा है दोस्तो विमर्शी चिंतन स्तर है नेक्स परसन है दोस्तो आपके सामने स्क्रीन पर किसी कारे को करने की विसीश्च छमता को क्या कहते हैं अभिरुची, अभियोगेता, अभिवर्ति या परतेक्षिकरन तो देखे दोस्तो किसी कारे को करने की विसीश्च छमता को क्या कहते हैं अभियोगेता नेक्स परसन है दोस्तों किस सिद्धान्थ को छेत्रिय सिद्धान्थ के नाम से जाना जाता है श्मग्रवाद, कोलर का सिद्धान्थ, तोरंडाई का सिद्धान्थ या स्किनर का सिद्धान्थ तो देखे दोस्तो इसका रायटांत हो जाएगा श्मग्रवाद का सिद्धान्त इसे दोस्तो छेत्य शिद्धान्त के नाम से भी जाना जाता है नेक्स है दोस्तो आई के देविस के अनुशार शिक्षण की परमोक अवस्ताइं है डी देखे दोस्तो शाथ का रायटांत हो जाएगा नियोजन विवस्ता अगर्शण तथा नियंत्रं नेक्स्ट दोस्तो प्रेतन यों तुरूटी सिदान्त के परतिपादक हैं पावलव, थारंडाइक, श्किनर या कोहलर तो प्रियाश वे तुरूटी के सिदान्त के परतिपादक दोस्तो कौन हैं जल्दी से बताइए मुझे आप बिल्ली पर प्रियोग थोरंडाइक नेग्स है दोस्तो नो नूमबर की शोरों के नेतिक विकास के लिए शब शे महतुपूर्ण कारख है आदर्श पूस्त के पढ़ने को दें आदर्श व्यक्तियों को जीवनी के बारे में बताएं श्वयम आदरश परस्तूत करें या मित्रवत विभार करें तो देखे दोस्तों 9 का राइटांब सोझे एगा श्वयम आदरश परस्तूत करें दस नमबर है दोस्तों आपके सामने निमे लिखित में से कौन साकक्ष अधिगम में निर्मित वादी पक्ष नहीं है विद्ध्यारती शमुएं में कारे करते हैं शिक्षक विद्ध्यारतियों से शमुवाद रखता है पठे पुस्तक अभ्यास पुस्तक दारित अधिगम या अंतेकिरिया पूर्ण अधिगम तो देखे दोस्तों 10 का right answer क्या हो जाएगा से पठ से समंदित नहीं है मनोविसलेशन सिद्धान सुलेवान का अंतरवेक्तिक सिद्धान एरिक्षन का सिद्धान या हल का सिद्धान तो दोस्तो इसका और प्रशन पतानिक रीजिन क्या है नेक्स्ट है अध्यापक का सम्प्रेशन सर्वेदर्श्य शामगरी का उप्योग तो बारा का राइटांस रो जाएगा दोस्तो अधिगम के लिए सब शे अधिक में तो पुनिस्तिति कौन सी है कक्षा कक्ष का वातावर्ण नेक्स है दोस्तो तेरह नंबर जब एक विद्यार्थी शुयम की ऐसफलता का दोश ऐस्योगी कारकों को देता है जिससे उसके एवांचित विभार्षे ध्यान हट जाए तो यह क्या कहलाता है उदाती करण, दमन, तादात्मी करण या तादात्मी करण या परक्षेपण एस्योगी कारकों को देता है जिससे उसके एवांचित विभार्षे ध्यान अट जाए तो वो प्रक्षेपण कर रहा है दूसरों पर थोप रहा है जैसे एक बच्छा फैल आ गया तो बोलता है कि टीचर ने अच्छा पढ़ाया नहीं मतलब थोप रहा है नेक्स्ट है मानस अरोग्य विज्ञान एक विज्ञान है जो मानुई है समन्द से संमंदित है यह किस ने कहा तो यह क्रोग और क्रोर ने कहा था दोसतो उच öğren परशन है कुछ लोग लोगों में आसानी शें समधित हो जाते हैं क्योंकि उनमें है उच बुद्धी लब्दी, शेक्षिक लब्दी, शामेगिक लब्दी या अध्यात्मिक लब्दी तो देखे दोस्तों कुछ लोग नए लोगों में असानी से समाईजित हो जाते हैं क्योंकि उनमें दोस्तों EQ, emotional quotient दोस्तों उच है, सामेगिक बुद्धी उच है नेक्स्ट दोस्तों, आगमन चिंतन शिक्षन परतिमान के परतिपादक हैं डेविडासुबेल, हिल्धा तामबा, राबर्ट, गलेशर या जिरोम बुरुनर तो देखे दोस्तों सोडा का right- wisely हो जाएगा आगमन चिंतन शिक्षन परतिमान तो आगवन चिंतन शिक्ष्ण परतिमान के परतिपादक दोस्तों हिल्दा तामबा है नेक्ट परसन है निमन लिखित में से कौन सी वस्तु शोफ्ट्वेर तकनीक में शमलित नहीं है फलेश कारड ओपेक प्रोजेक्टर पोस्टर या कारटून तो दोस्तों सत्रा का राइट अंसर हो जाएगा ओपेक प्रोजेक्टर नेक्ट एठारा नंबर एक आठ वर्ष ये बालक अपने छोटे भाई की तरह गुटने चलाता है यह उदार्ण है परतिगमन, युक्तिकर्ण, दमन या छतिपूर्ति एक आठ वर्ष का बालक है अपने छोटे भाई की तरह गुटने पर चलता है तो देखे दोस्तों ये परतिगमन का उधारन है वो पिछे लोट गया यार शमझे गुटनिष नंबर है थोरन डाइक के शीकने के नियम के अनुशार गोण नीमों में निम लिकित में से कौन सा समलित नहीं है भव अनुकरिया नियम, परभाव का नियम, मानसिक इस्तिति का विकास अंसिकरिया का नियम तो देखें दोस्तो गुटनिष का राइट अंसर बताई जल्दी से थोरन डाइक के शीकने के नियमों के नियमों के निसार गोण नियमों में कौन सा समलित नहीं है तो प्रभाव का नियम नहीं है दोस्तो ये तो मुख्या नियम है तत्परता का नियम है व्याफ्स का नियम प्रभाव का नियम बाकि ये सारे गोलने नेक्स्ट दोस्तो शिक्षन आधिगम परिक्रिया में ऐश आप दिक्षम्प्रेशन के तरीके हैं मुख के हाव भाव शाररिक बाशा शांकेतिक बाशा या उप्रोक्त सभी तो बीश का राइट आंस जल्दी से बताईए क्या होगा तो बीश का राइट आंस रहो जाएगा दोस्तो दे उप्रोक्त श्रफी 21 नंबर है नीमन में से कुन सा श्रमुए हार्डवेर से समंदित है अल्यू शीप्यू मोनिटर कीबर्ड मेस वर्ड कीबर्ड एल्यू शीप्यू एमेस पावरपोइंट एल्यू माउस प्रिंटर शीप्यू मेस एक्षल फोट्रोप यां वर्ड तो देखें दोस्तो 21 का राइट अंसर हो जाएगा ए ल यू शी प्यू मोनिटर कीवर्ड नेक्स्ट है दोस्तो अधिगम की दर्ष्टी से सरोतम शामगरी है पाठे पूस्तक में दी हुई बाजार में उपलब छातर निर्मित या अध्यापक निर्मित तो दोस्तो 22 क राइट अंसर हो जाएगा अध्यापक निर्मित अधिगम की दर्ष्टी से सरोतम शामगरी दोस्तो अध्यापक निर्मित होती है क्योंकि दोस्तो अध्यापक ही एक बाले को टीज करवाता है और अध्यापक को पता रहता है कि बाले को कैसे कैसे अधिगम हो शकता है तो द प्रश्णल फेक्टर यहां पर दोस्तो इसको रिपर्जेंट कर रहे हैं तो मैंने आपको बताई दिया एन्वायर्मेंटल फेक्टर ठीक है इफ तो देखिए इसका राइट आंसर मुझे बताईए आप जल्दी से क्या होगा कि देखिए दोस्तों इसका राइट अंसर से हो जाएगा वातावरणीय कारक व्यक्तिकत प्रदीखा उसे क्या कहते हैं इंटरनेट इंटरेट जा सर्विस प्रोवाइद तो दोस्तों यह दिलिट हो fähय पर्रसंट नंसक्रेमेंट इन प्रतेक्षिकर्ण परेईड गर्वाश लोगों के प्रतेक्षिकरण द्वारा विक्षित होती है रुची, बुद्धी, श्वेपर्ते, श्वेअनुशाशन तो देखे दोस्तों 25 का रायटांसर हो जाएगा श्वेपर्तेक्षिकरण, लोगों के प्रतेक्षिकरण द्वारा श्वेपर्ते विक्षित होता है रिपीट वाई ये परसन दोस्तों पिछे भी अपने आगे आया 26 नमर है कौन सा परतिमान चात्रों को संपर्ते निर्माण वै संपर्ते पुनर निर्माण में शायक है पूस्ता शिक्षन परतिमान सूचना परकरम परतिमान शैकारी अधिगम अगरिम शंक्ठन परतिमान तो इसका राइटान सर्थ दे हो जागा दोस्तों अगरिम शंक्ठन परतिमान 27 नमर है दोस्तों ज्यान क्या है ज्यान अन्बो के वेक्तिगत निर्माण का परिणाम ज्यान एक वेक्ति का वेक्तिगत अन्बो होता है ज्यान वेक्ति के विच्चारों यों द्रिश्टी कोण का संसार में परशारण करता है ज्यान एक अनुबो है जो उसके वेक्तितों को दर्शाता है तो जल्दी से बताईए तो 27 का राइटांतर एह हो जाएगा ज्यान अनुबो के वेक्तिगत निर्वर्चन का परिणाम होता है नेक्स परसन है दोस्तों कम्प्यूटर के कक्षा कशक्ष उप्योग क्या है कम्प्यूटर दारित अनुदेशन परदत विसलेशन या शंगनक कम्प्यूटर अनु परियोग या उप्रोक्त सभी तो जल्दी से बताई इसका राइटांसर क्या होगा तो इसका राइटांसर दोस्तों उप्रोक्त सभी हो जाएगा नेक्स परसन है दोस्तों संपर्ते उपलब्दी परतिमान के परवर्तक हैं प्याजे ब्रूनर प्याजे ब्रूनर या सा कार प्रभाविक अक्ष्या शिक्षण में विचेरा धिन नहीं होता तकनिकी की कमी परस्ट पोषण शिक्षण कार्य निती वे दक्सताइं शंप्रेशन वे श्पष्ट तका सिद्धार तो जल्दी से इसका राया टांसर बताईए तो इसका राया टांसर हो जागे दोस्तो तकनिकी की कमी तो दोस्तों ये थे 30 में तो परसन आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगाओगा तो लाइक करना अपने दोस्तों में सेर जरूर करना